हेलो my dear students, इस वीडियो में हम आपके लिए ए Pinch of snuff, जो क्लास ट्वेल्व के प्रोज से चैप्टर थर्ड है, ए Pinch of snuff, उसका आज इस वीडियो में हम समरी डिस्कस करने वाले हैं, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके एग्जाम के लिए, बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और हम एक एक चीज़ का आपको हम हिंदी बताते हुए चलेंगे कि आपको कोई भी परेशानी ना हो, ठीक है। तो आइए इसको समझते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको कहीं भी प्रॉब्लम ना हो, ओके। तो सबसे पहले समझते हैं कि ये Pinch of snuff का मतलब क्या होता है। देखिए, पिंच का मतलब क्या होता है? पिंच का मतलब होता है, इसमें दोनों वर्ड का पहले मतलब समझेंगे, पिंच एंड snuff. पिंच का मतलब होता है चुटकी एंड snuff का मतलब होता है सूंघनी, ठीक है ना। सूंघनी कहिए, कहीं कहीं खैनी भी देता है, ठीक है। एक मतलब एक चुटकी खैनी या एक चुटकी सूंघनी भी बोल सकते हैं, ठीक है ना। ये चैप्टर का नाम इसलिए है क्योंकि इस चैप्टर का जो मेन कैरेक्टर नानू काका हैं, ठीक है, वो एक चुटकी खैनी या एक चुटकी सूंघनी खाकर ही, ठीक है, और सारे काम को चतुराई पूर्वक करते हैं, ठीक है। ये चैप्टर वीड्स एंड एडवेंचर से भरा हुआ है, ठीक है। अगर आप पढ़े होंगे तो बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर आपको लगा होगा, ठीक है। तो आइए देखते हैं और समझते हैं एक एक लाइन को। कह रहा है a Pinch of Snuff is a short story. सबसे पहला बात, एक नंबर का क्वेश्चन हमारा यहाँ भी आ गया कि a Pinch of Snuff is what, a short story. एक छोटा कहानी है, शॉर्ट स्टोरी है, ठीक है ना। ये भी आपसे पूछता है, ऑप्शन में दे देगा शॉर्ट स्टोरी, स्पीच, ठीक है ना, ऐसे कर करके कुछ कुछ दे देता है। आपको ध्यान रखना होगा कि ए Pinch of snuff क्या है, शॉर्ट स्टोरी है, ठीक है my dear student. Written by Manohar Malgaonkar, written by Manohar Malgaonkar, okay, written by Manohar Malgaonkar, written by Manohar Malgaonkar किसके द्वारा लिखा गया है? मनोहर मालगांवकर के द्वारा लिखा गया है। इसके राइटर कौन है? मनोहर मालगांवकर, ठीक है my dear students. यहां तक I hope कि क्लियर हो गया होगा। He was born in 1913, उनका जन्म यानी मनोहर मालगांवकर का जन्म 1913 में हुआ था, ठीक है। यानी ये Pinch of snuff हमारा एक शॉर्ट स्टोरी है, ठीक है, जिसे मनोहर मालगांवकर ने लिखा है, जिनका जन्म 1913 में हुआ था, ठीक है। He is a well known novelist and short story writer. उन्हें जाना जाता है, वेल नोन का मतलब प्रसिद्ध है या जाना जाता है। नॉवेलिस्ट, नॉवेलिस्ट किसको बोलते हैं? जिनको नोबल मिला हुआ रहता है, ठीक है ना, नॉवेलिस्ट, ठीक है। एंड शॉर्ट स्टोरी, और छोटा कहानी लिखने वाले, लघु कहानी लिखने वाले राइटर हैं, ठीक है। अकॉर्डिंग टू मनोहर मालगांवकर, ठीक है ना, मतलब मनो, मनोहर मालगांवकर का जीवनी है कि वो एक क्या, उनका जन्म कब हुआ था, 1913 में। वो एक जाने माने प्रसिद्ध सुप्रसिद्ध नॉवेलिस्ट हैं और शॉर्ट स्टोरी राइटर लिखते थे, ठीक है ना। This story is full of wit and adventure. देखिए this story, यह स्टोरी, यह कहानी कैसा है, फुल ऑफ विट। विट का मतलब होता है बुद्धि, फुल का मतलब भरा हुआ, फुल ऑफ का मतलब भरा हुआ, विट का मतलब होता है बुद्धि और एडवेंचर का मतलब होता है चतुराई, मतलब चतुराई और बुद्धि से भरा हुआ यह एक बहुत ही शानदार शॉर्ट स्टोरी राइटर है, शॉर्ट स्टोरी चैप्टर है, ठीक है। In this story author shows the wit of Nanu Kaka. इसमें ऑथर जो है हमारे मनोहर मालगांवकर, ठीक है, ये क्या दिखाते हैं, वीट ऑफ नानू काका, नानू काका के चतुराई के बारे में बताते हैं, दिखाते हैं, ठीक है ना। उन मतलब नानू काका के चतुराई के बारे में बताते हैं। नानू काका जो थे इनके मैटरनल अंकल थे, यानी मामा, ठीक है, मामा कहिए, इनके मम्मी का भाई कहिए, ये भी कहीं कहीं देता है, his his brothers, his mother's brother, option में ये भी दे देता है, तो आपको ध्यान देना होगा वहां भी। आगे बढ़ते हैं। When authors mother's announces, जब ऑथर मतलब ऑथर के मदर अनाउंस करती है, घोषणा करती हैं, ठीक है ना, लेखक के, नानू काका is coming, कि नानू काका आ रहे हैं, then author got disappointed. उस समय जो राइटर होते हैं, ठीक है, ऑथर जो है हो हैं, क्या हो जाते हैं जी, डिसअपॉइंटेड हो जाते हैं, ठीक है। डिसअपॉइंटेड का मतलब होता है निराश हो जाते हैं, ठीक है ना, क्या हो जाते हैं, निराश हो जाते हैं। But anyhow the narrator goes to the station and meets him. और एनी how किसी भी तरीका से, क्योंकि वो उनके मामा थे, माँ के कहने पर तो बात, बात तो मानना ही पड़ेगा। Anyhow the narrator goes to the station, station जाते हैं, ठीक है ना, एंड मीट्स हिम, और स्टेशन जाते हैं और उनसे मिलते हैं, him who has an impressive, impressive का मतलब अद्भुत कहिए, प्रभावित कहिए, पर्सनालिटी, जिनका पर्सनालिटी कैसा था जी, बहुत ही इम्प्रेसिव पर्सनालिटी था, विथ वाइट हेयर्स, और उनका हेयर्स कैसा था, वाइट था, ठीक है ना, वाइट एंड मोस्टिक, देखिए वाइट हेयर्स एंड मोस्टिक मतलब मूछे भी कैसा था, आ, हमारा मूछे भी उनका कैसा था, वाइट था, और हेयर भी कैसा था, वाइट था। Nanu Kaka came to the narrator's house to meet some ministers. Nanu Kaka आए थे नरेटर्स के हाउस, मतलब लेखक के घर, कुछ मंत्री से मिलने के लिए, कुछ मंत्री से मिलने के लिए, ठीक है ना, कुछ मंत्री से क्या करने के लिए, मिलने के लिए। Nanu Kaka takes a pinch of snuff and narrator took Nanu Kaka to see The welfare minister. मतलब Nanu Kaka takes a pinch of snuff, Nanu Kaka pinch of snuff लेते हैं, एक चुटकी सूंघनी लेते हैं। Narrator took Nanu Kaka to see the welfare minister, और नानू काका कहाँ ले जाते हैं? वेलफेयर मिनिस्टर के यहाँ। He takes a splendid car, ठीक है, वहाँ वो क्या किससे जाते हैं? स्प्लेंडिड कार से। For this he calls for a dhobi and uses to trap the and uses to trap, <clears throat> देखिएगा यहाँ से थोड़ा सा देखिए फिर से, Nanu Kaka takes a pinch of snuff and narrator took Nanu Kaka to see the welfare minister. Nanu Kaka कहाँ ले जाते हैं? वेलफेयर मिनिस्टर के घर, और वो भी किससे? एक स्प्लेंडिड कार से। For this he calls for a dhobi, इसके लिए वह धोबी को क्या करते हैं? बुलाते हैं। And uses to trap the manager of Sikka auto driver dealers, और इसके मतलब ट्रैप का मतलब होता है जाल बिछाना, ठीक है। और नानू काका क्या करते हैं, सिक्का ऑटो डीलर जो है वो गाड़ी वाला का मतलब ये मालिक होता है, इसको फंसाने के लिए वो धोबी को क्या करते हैं, मतलब धोबी से जाल बिछवाते हैं, ठीक है ना, ताकि मैनेजर फंसे और अपना गाड़ी प्राइवेट कार दे दे, ठीक है। Then he takes car to minister, और वही कार लेकर कहाँ जाते हैं? मिनिस्टर के यहाँ। In visitors book he mentions himself, ठीक है। विजिटर बुक का मतलब क्या होता है? विजिटर बुक का मतलब होता है, देखिए विजिटर बुक जैसे होता है कि पहले के मंत्री वगैरह घर के जाने पर वहाँ उसमें ये नोट किया जाता था कि किस लिए आए हैं आप मिलने के लिए, आगंतुक पुस्तिका भी उसको हिंदी में बोला जाता है। In visitors book he mentions himself, उन्होंने अपने आप को क्या बताया, the hereditary pandit to the Maharaja of Ninnaur. उस हेरिडेटरी मतलब उस, आ, बुक में उन्होंने विजिटर बुक में क्या लिखा, नानू काका ने लिखा कि वह खुद क्या है, हेरिडेटरी। हेरिडेटरी का मतलब होता है, देखिए मतलब वंशज क्या, वंशज से आया हुआ, जैसे होता है ना, hereditary pandit to the Maharaja of Ninnaur. Maharaja of Ninnaur मतलब निनौर के महाराजा के घर का कई वंशों से, पुरखों से आया हुआ ये एक पंडित अपने आप को बताते हैं, ठीक है ना। एट लास्ट मतलब अंत में he gave Delhi address where the writer live, और अंत में उ-, उन्होंने, अ, मतलब जहाँ राइटर रहते हैं उस एड्रेस को लिखा, ठीक है ना। In the long run, in the long run का म-, मतलब होता है अंत में, the welfare minister himself comes to residence of the writer. देखिए ये अंत में क्या होते हैं कि वेलफेयर मिनिस्टर ही आ जाते हैं कहाँ पर, residence of the writer, writer के रेसिडेंस पर, आवास पर, क्योंकि यहीं का एड्रेस उन्होंने दिया था नानू काका ने।
Where Nanu Kaka welcomes him with respect, जहाँ पर नानू काका ने उनको वेलकम किया, ठीक है ना, रिस्पेक्ट के साथ, आदर के साथ। देखिए नानू काका से मिलने के लिए वेलफेयर मिनिस्टर आ गए, कितने चालाक थे नानू काका, समझ सकते हैं आप। Thus this story shows the adventure and determination of Nanu Kaka to do anything. इसलिए यह स्टोरी क्या दिखाता है, एडवेंचर, चतुराई एंड डिटर्मिनेशन, डिटर्मिनेशन समझ रहे हैं ना, डिटर्मिनेशन को बताता है of Nanu Kaka to do anything. Nanu Kaka के बारे में जो कुछ भी कर सकते हैं अपने डिटर्मिनेशन से, ठीक है ना, अपने एडवेंचर से। तो आई होप कि आपको ये सारे वीडियो समझ में आया होगा, एक एक वर्ड मीनिंग आया होगा, ठीक है। ऐसे ही कुछ अमेजिंग वीडियो के साथ मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.